बीएसपी का ये मानना है और कहना भी है कि देश में निरंतर बढ़ रही गरिभी, बेरोजगारी वे आस्मान छूरही महंगाई, आधी पर से जनता का ध्यान बाटने के लिए बीजे पीवेन के सयोगी संक्ठनों दुवारा चुन-चुन कर वेखास कर यहां धार्मिक कस्तलों को जो निशाना बनाया जा रहा है ये किसी से छिपा नहीं है, इससे यहां कभी भी हालात बिगड सकते हैं और अब आजादी के बरसों बाद, यहां ज्यान व्यापी, मत्रा, ताज महल, वे अन्य और रिस्तलों के मामलों की भी आड में, जिस परकार से सड्यंत्र के तहत, लोगों की धार्मिक भावनाओं को भड़काया जा रहा है तो इससे अपना देश मजबूत नहीं, बलकि कमजोरी होगा, इस और भी बीजेपी को ध्यान देने की जरूरत है इसके साथ यह विशेश कर एक धरम समुदाय से जुड़े स्तानों के नाम भी एक-एक करके जो बदले जा रहे हैं तो इससे अपने देश में शान्ती, सद्भाव, भाईचाराद ही नहीं, बलकि आपसी नफरत, अबम दुवेश की भावना ही पैदा होगी यह सब अतिचिंतनिया हैं, तथा इनसे देश की आम जन्ता, वे सभी धरमों के लोग भी जरूर स्तर्क रहें क्योंकि इससे न देश का भला होगा, ना ही आम जन्ता का भला होगा बीएसपी की देश पे आम जन्हित में यह सला भी है, धन्यवाई